Hello everyone, this is Sunil Jangra, your physics educator. Welcome back to the channel. तो कैसे आप सब? आई होप सभी अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे class 12 Physics के लिए अक्टूबर से लेके जनवरी तक का क्या प्लान रहना चाहिए। एंड मतलब बहुत बढ़िया प्लान, बहुत बढ़िया स्ट्रेटजी मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। एंड आप अगर इन बचे हुए महीने में भी अच्छे से पढ़ लेते हैं तो ईजिली आप स्कोर कर सकते हो 98%। एंड ये वीडियो बहुत सारे बच्चों की डिमांड पे बनाई जा रही है, क्योंकि काफ़ी बच्चों के कमेंट आए हैं चैनल पर और इंस्टाग्राम पर मैसेज आए हैं कि सर हमें आगे के जो महीने बचे हुए हैं जैसे कि अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर एंड जनवरी, तब तक का एक बढ़िया वाला प्लान, बढ़िया वाली स्ट्रेटजी बता दो कि कैसे हम फिजिक्स को पढ़ें। ठीक है कि मतलब मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जो है ना उनको फिजिक्स में अभी भी प्रॉब्लम आ रही है। मतलब पेपर होने को है 15 जनवरी से cbse के बोर्ड एग्जाम शुरू हो जाएंगे, जनवरी नहीं फैब से, लेकिन फिर भी बच्चे अभी तक इसी दुविधा में हैं कि यार फिजिक्स कैसे करें। सो डोंट वरी, मैं हूं आप लोगों के साथ। Class 12 Physics के लिए एक बहुत बढ़िया प्लान, बहुत बढ़िया स्ट्रेटेजी मैं तुम्हें बताने वाला हूं। आप ईजिली 98% स्कोर कर लोगे, वो गारंटी है, लेकिन उसके लिए पढ़ना होगा। कोई जादू की छड़ी या कोई पुड़िया मैं तुम्हें नहीं देने वाला यहाँ पे, ठीक है। हाँ, मैं तुम्हें एक तरीका बता दूंगा, एक बढ़िया वाला आ, मतलब वे बता दूंगा कि हाँ यार इस तरीके से पढ़िए, ये रिसोर्सेज यूज़ करिए, ये बुक यूज़ करिए, ठीक है। चलिए तो इस वीडियो को, इस सेशन को आगे बढ़ाते हैं। एंड आगे बढ़ाने से पहले मैं एक ही चीज़ तुम्हें बोलूँगा कि टेलीग्राम चैनल है बेटा, इसको ज़रूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। टेलीग्राम चैनल है Sunil jangra sir के नाम से, और इसका लिंक भी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं प्रोवाइड कर दूंगा, तो वहाँ से ज्वाइन कर लेना। ओके, तो क्यों ज्वाइन कर लेना वो भी मैं तुम्हें बताता हूँ, क्योंकि जो मेरे नोट्स होते हैं, मेरे जो वीडियो होती हैं, क्लासेस के लिंक होते हैं, मतलब जो मैं फ्री लाइव क्लास लेता हूँ, वो सारे आप लोगों को वहाँ पे मिलने वाले हैं, तो इसलिए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले या फिर इस स्ट्रेटजी को आगे बढ़ाने से पहले, मतलब ये स्ट्रेटजी देखने से पहले तुम्हें एक चीज़ का ध्यान रखना है, सैम्पल पेपर का ध्यान रखना है, ठीक है। मतलब तुम्हें सैम्पल पेपर अच्छे से एनालाइज करना है, ठीक है। अभी ना मैंने एक सैम्पल पेपर का वीडियो डाला था, मैं उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा और आई बटन में भी डाल दूंगा, ठीक है। तो उससे फ़ायदा क्या होगा, उस सैम्पल पेपर में ना मैंने तुम्हें चैप्टर वाइज भी चीज़ें बता रखी हैं, चैप्टर वाइज, ठीक है, कि किस चैप्टर से कितने मार्क्स पूछे गए हैं सैम्पल पेपर के अकॉर्डिंग, ठीक है, कि कौन सा चैप्टर कितने नंबर का आ रहा है। लेकिन मैं तुम्हें यहाँ पे मोटा मोटा सा हिसाब बता देता हूँ। हमारे पास कितनी यूनिट है, 9 यूनिट है, जिसमें पहली यूनिट के अंदर और दूसरी यूनिट में आपको 16 नंबर कवर हो रहे हैं। जो आपकी तीसरी और चौथी यूनिट है उसमें 17 नंबर कवर हो रहे हैं, और जो आपकी पांचवी और छठी यूनिट है उसमें 18 नंबर कवर हो रहे हैं। तो ये हो गए आप लोगों के कितने, दस और दस बीस और आठ और सात पंद्रह हो गए, मतलब कितने हो गए, 35 ये हो गए, छः इकतालीस और दस इक्यावन ये हो गए, ठीक है। तो 51 नंबर तो इधर के हो गए। उसके बाद आपकी सातवीं यूनिट और आठवीं यूनिट आती है, 12 नंबर यहाँ से कवर हो रहे होते हैं।
ठीक है। और लास्ट यूनिट आपकी सेमीकंडक्टर डिवाइसेस जिसमें 7 नंबर का हो रहा था, मतलब ये कर लेने से आप लोगों के पास 19 नंबर पक्के हैं, ठीक है। तो ये 19 यहाँ पे आ गए और ये हो गया 70, ठीक है। ये मोटा मोटा सा हिसाब मैंने तुम्हें बता दिया है सैम्पल पेपर का कि किस तरीके से जो मार्क्स हैं वो डिस्ट्रीब्यूट हुए हैं यूनिट वाइज। और चैप्टर वाइज अगर देखना है वो एक बड़ी वीडियो है, अगर मैं उसको यहीं पे रख देता इसी के बीच के अंदर तो ये वीडियो बहुत बड़ा हो जाता है, उसका फ़ायदा नहीं है। तो उसके लिए आप चैप्टर वाइज के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा मैं, वहाँ से देख लेना, या फिर आई बटन में डाल दूंगा, वहाँ से देख लेना, ठीक है। एक और चीज़ मैं तुम्हें यहाँ पे थोड़ी सी और बता दूँ कि आप लोगों के पास ना यहाँ से यहाँ से मॉडर्न फिजिक्स शुरू हो जाती है। क्या शुरू हो जाती है? मॉडर्न फिजिक्स शुरू हो जाती है आपके यूनिट नंबर 7 से, क्योंकि ड्यूल नेचर आ जाता है इसमें, एटम न्यूक्लियाई आ जाता है और लास्ट में आप लोगों का सेमीकंडक्टर आता है, ठीक है। तो एक चीज़ ध्यान में रखना कि मॉडर्न फिजिक्स है ना वो कैसी होती है बेटा, एक तो थ्योरी है, ठीक है, और एक ईजी होती है ये, मतलब आप इजीली इसको कर सकते हैं। मतलब 19 नंबर तो आप लोगों के झट से हो सकते हैं और बहुत जल्दी हो सकते हैं, ठीक है। इधर फिर भी तुम सोच सकते हो कि इसमें बड़े बड़े चैप्टर्स हैं, जैसे कि ये वाला पोर्शन अगर हम देखें, इसमें रे ऑप्टिक्स आता है आप लोगों का, वेव ऑप्टिक्स आता है, ठीक है, और ईएम वेव आता है। ईएम वेव जो है वो सिर्फ 3 नंबर का है, मतलब रे और वेव जो है आपके 15 नंबर के आ रहे हैं, ठीक है। तो मैं आप लोगों को ये चीज़ बता रहा हूँ कि सैम्पल पेपर की वीडियो एक बार जरूर देख लेना, क्योंकि चैप्टर वाइज का भी तुम्हें अंदाजा हो जाएगा, ठीक है। अभी आप लोग देख सकते हैं कि जिनको पास ही होना है, जिनको सिर्फ पास होना है वो क्या करो, 19 नंबर की यहाँ से कर लेना भाई, और ये वाली यूनिट्स कर लेना, ठीक है, क्योंकि 18 नंबर यहाँ से है। तो वो बच्चे अपना 18 और 19 को जोड़ लो जो सिर्फ पास होना चाहते हैं, ये कितना हो गया 37, मतलब 37 नंबर का तो कवर कर ही देंगे, ठीक है। बट मैं आ, ये जो है जोक का पार्ट है, ठीक है, इसको दूर करो, हम पास के लिए नहीं देख रहे हैं ये वीडियो, हम 98% के लिए देख रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहली बात यह है भाई, जिनकी जीरो प्रिपरेशन है वो, और जिनका हाफ सिलेबस हो गया है, ठीक है। मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था ये वीडियो सबके लिए है, जिनकी प्रिपरेशन नहीं हुई है, जिन्होंने स्टार्ट की है प्रिपरेशन, जिन्होंने 20-30% पढ़ लिया, जिन्होंने अच्छे भी पढ़ लिया, मतलब पूरा अच्छे तरीके से पढ़ रखा है, सबके लिए वीडियो रहने वाला, ठीक है। तो अभी से इस महीने के अंदर की अगर हम बात करें तो इस महीने में ना मैं तुम्हें बताता हूँ कि ये महीना अगर देखा जाए सिर्फ और सिर्फ तुम्हें 20 दिन मिलने वाले हैं इस महीने के अंदर, ठीक है। इसी तरीके से फिर आप लोगों के 30 दिन आराम, मतलब लगभग लगभग हम मान रहे हैं 30 दिन आपके नवंबर के हो गए, 30 दिन आपके फिर किसके हो गए, दिसंबर के हो गए, फिर आप लोगों के जनवरी के हो गए कितने, 30 दिन। तो ये कितने बने आप लोगों के पास, 30 और 30 60 और 30 कितने हो गए 90 और 110, 110। बट उसमें से भी 10 दिन आप लोगों के प्रैक्टिकल में भी खराब होने वाले हैं, ठीक है। तो मतलब लगभग लगभग ये 100 दिन का प्लान है, ठीक है। तो अब 100 दिन में ये जीरो प्रिपरेशन वाले या जिन्होंने सिलेबस पूरा कर लिया, फिर कैसे हाफ सिलेबस जिन्होंने पूरा कर लिया वो कैसे पढ़े। अब जो 100 दिन है इनके अंदर हमें अपना जो बाकी बचा सिलेबस है वो पूरा करना है और जो जीरो प्रिपरेशन वाले हैं उनको शुरू से ही करना है। लेकिन मैं तुम्हें एक तरीका बताता हूँ भाई, जो बच्चे जीरो प्रिपरेशन के साथ हैं वो, और जो बच्चे सिलेबस हाफ कंप्लीट कर चुके हैं वो, दोनों को मैं तुम्हें क्या बोल रहा हूँ कि तुम भाई स्टार्ट करो कहाँ से, start with second term, ठीक है, सेकंड टर्म सिलेबस। ऐसा क्यों सर? क्योंकि भाई देखो अभी सिंपल सी बात है कि अभी आगे ना फिर से एग्ज़ाम होगा तुम्हारा, दिसंबर में फिर से स्कूल वाले आपके एग्ज़ाम ले लेंगे, स्कूल के अंदर ही जो होते हैं, तो उनमें फिर सेकंड टर्म आएगा, ठीक है। और वैसे भी हमें अभी फोकस करना चाहिए सेकंड टर्म के ऊपर। तो जिनकी जीरो प्रिपरेशन है, जिनकी हाफ सिलेबस पूरा है, वो सेकंड टर्म से शुरू करो। Chapter number eight, nine, tenth, eleven, twelve, thirteen and fourteen पे फोकस करो, ठीक है। ठीक है सर, ये बात उनके लिए एप्लीकेबल तो हो गई है सही, जिनका हाफ सिलेबस है। जिनका जीरो ही प्रिपरेशन थी वो कैसे करें? देखो यार मैं सिंपल से एक बात बताता हूँ, इससे पहले के जितने चैप्टर हैं उनका इन चैप्टर से कोई लेना देना नहीं है, तो तुम्हें कोई दिक्कत होने वाली नहीं है, तो तुम चैप्टर एट से ही शुरू करो और फोर्टीन तक जाओ। उसके बाद तुम खुद से एक टाइम मैनेजमेंट ऐसा करो कि आप लोग, आप लोग जो फर्स्ट टर्म है, जो फर्स्ट टर्म है उसको भी कवर कर जाओ, ठीक है, उसको भी कवर कर जाओ। और उसको कैसे कवर करोगे, फर्स्ट टर्म सिलेबस को कैसे कवर करो, आप कर, कवर करो बेटा उसको वीकेंड पे। कहाँ पे कवर करो? वीकेंड पे कवर करो, ठीक है। मतलब एक सिंपल सी बात है कि आप एक वीक में सात दिन है, ठीक है, एक वीक में सात दिन है, उसमें से पाँच दिन आपने क्या किया, सेकंड टर्म का सिलेबस कर लिया, और दो दिन आप लोग क्या करिए, दो दिन आप फर्स्ट टर्म का सिलेबस पूरा कर लीजिए, ठीक है। मतलब पूरा करने का मतलब ये नहीं कि उसी दिन कर लोगे, जो भी चैप्टर आप सेलेक्ट कर रहे होंगे वो पूरा हो जाएगा, आराम से हो जाएगा। मैं तरीका भी बताऊंगा तुम्हें, ठीक है। आई चीज़ समझ में भाई? जीरो प्रिपरेशन वाले या जिनका सिलेबस हाफ तो पूरा हो गया वो सब क्या करें, आपको सेकंड टर्म से ही शुरू करना चाहिए। अभी चैप्टर एट से शुरू करो, चैप्टर एट बहुत ज़्यादा छोटा है, एक दिन में खत्म हो जाएगा, बिल्कुल खत्म हो जाएगा भाई। चैप्टर इलेवंथ बहुत आसान है, चैप्टर थर्टीन बहुत ज़्यादा छोटा है, ये एक दिन का है, ठीक है, ये दो दिन का है। बाकी पे आप टाइम लगा सकते हैं, बाकी पे आप टाइम लगा सकते हैं, तो बहुत जल्द पूरा हो जाएगा ये सिलेबस, ठीक है। और फिर आप अपना फर्स्ट टर्म पे फोकस कर सकते हैं या फिर आप वीकेंड में देख सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो क्वेश्चन इज दैट कि कैसे स्टार्ट करें, how to start. Sir आपने बता तो दिया, तो भाई मैं सभी बच्चों को बता दूं कि मैंने क्या किया है, class 12 Physics का जितना सिलेबस है, class 12 Physics का जितना सिलेबस है वो सारे का सारा थ्योरी पोर्शन जो है ना वो अपलोड कर दिया है। मतलब थ्योरी बोलो या फिर कॉन्सेप्ट बोलो, वो सारे का सारा अपलोड कर दिया है। मतलब मैंने चैप्टर नंबर फर्स्ट से लेके चैप्टर नंबर फोर्टीन तक आप लोगों को वन शॉट दे दिए हैं, न्यू वाले, न्यू वन शॉट, ठीक है। अच्छा, तो सर कहना चाहते हो कि आप न्यू वन शॉट से पढ़ लो, बिल्कुल पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये न्यू वन शॉट जो है बेटा ये टोटली एनसीईआरटी बेस्ड है, एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग ही बनाए गए हैं और एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग ही पढ़ाया गया है। एंड आप ना कंपेयर कर लेना किसी भी वन शॉट के साथ, ठीक है, कोई और भी पढ़ा रहा हो, और इन वन शॉट को जो मैंने अपलोड किए हैं, ज़मीन आसमान का अंतर दिखेगा तुम्हें। मतलब यहाँ पे सारी चीज़ें डिटेल में मिलने वाली हैं। बाकी के जो वन शॉट है उसमें क्या होता है कि आ, मैंने खुद देखा है, ठीक है, बट मैं किसी को टारगेट नहीं कर रहा हूँ, बट मैंने खुद देखा है ये चीज़ कि क्या करते हैं वो ऊपर ऊपर से पढ़ाते हैं और न्यूमेरिकल के थ्रू, मतलब न्यूमेरिकल प्रैक्टिस के थ्रू पूरा चैप्टर कवर कर देते हैं। भाई साहब उस बच्चे को पता ही नहीं होगा थ्योरी का, तो कैसे होगा। तो वन शॉट से करना आप लोगों को स्टार्टिंग, ठीक है। आप शुरू कर लो चैप्टर नंबर एट से और जाओ पहले फोर्टीन तक, और वीकेंड में देखना आप लोगों को chapter number first, second, third, fourth, fifth, जो भी आप देखना चाहते हो, ठीक है। तो आप लोगों को थ्योरी पोर्शन कहाँ से कवर हो जाएगा? थ्योरी पोर्शन कवर हो जाएगा बेटा वन शॉट से। अब बच्चे बोलते हैं कि सर बुक्स कौन सी फॉलो करें, ठीक है, क्योंकि थ्योरी तो हो गई, अब बुक कौन सी करें ताकि प्रैक्टिस भी हो जाए सब कुछ। बेटा यार मैं एक चीज़ बोलूँगा तुम्हें कि आप लोगों को क्या करना है, बुक्स तो मतलब रेफरेंस बुक बहुत सारी हैं, अगर आप कोई लेना चाहते हो लीजिए, लेकिन मैं तुम्हें एक बात बोल देता हूँ, मैंने ना तुम्हें क्या प्रोवाइड कर रखे हैं बेटा जी, हैंड रिटन नोट्स प्रोवाइड कर रखे हैं, ठीक है। क्या प्रोवाइड कर रखे हैं? हैंड रिटन नोट्स, ओके। और ये हैंड रिटन नोट्स ना डिटेल्ड हैं, डिटेल्ड हैं, और चैप्टर नंबर एक से लेके चैप्टर नंबर दस तक मैं अपलोड कर चुका हूँ, और चैप्टर नंबर इलेवेंथ और चैप्टर नंबर फोर्टीन के आज या कल में अपलोड हो जाएंगे, मतलब ग्यारह से लेके चौदह तक आज कल में अपलोड हो जाएंगे, ठीक है। तो आपको डिटेल नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, लेकिन जब हम वन शॉट देख रहे हो ना तो इन नोट्स को साथ में रखना, अपनी एक रफ कॉपी रख लेना, और जब चैप्टर देख रहे हो ना की पॉइंट्स नोट करते चलना या फिर इन नोट्स के अंदर अंडरलाइन कर लेना, ये मैं तुम्हें जरूर बोलूंगा, ठीक है। हाँ, जो बच्चे बोलते हैं ना कि अभी मैं नोट्स बनाने बैठूं, उनके लिए भाई नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, मैंने अपलोड किए हुए हैं। कोई भी अगर आप लोगों को किसी भी चैप्टर के नोट्स या किसी भी चैप्टर के वन शॉट चाहिए, आप सिंपली उस चैप्टर का नाम लिखिए और पीछे मेरा नाम लिख देना सुनील जांगड़ा, ठीक है। आपको वही चैप्टर मिल जाएगा जो आप सर्च करना चाह रहे थे, वही नोट्स मिल जाएंगे, ओके। तो आप लोगों की प्रॉब्लम जो रेफरेंस बुक की है वो लेने की जरूरत नहीं है भाई, आप लोग हैंड रिटन नोट्स से काम करिए। अगर आपके पास खुद के नोट्स हैं वो दी बेस्ट हैं, गोल्ड हैं, वो सोना है वो, ठीक है। दूसरी बात, आप अगर बुक फॉलो भी करना चाहते हैं तो आप एनसीईआरटी लीजिए भाई, जो कि मस्ट है, और एनसीईआरटी एग्जाम्पलर लीजिए। क्या लीजिए? एनसीईआरटी एग्जाम्पलर। इनसे बाहर क्या ही कॉन्सेप्ट तुम्हें देखने को मिलने वाला भी। अगर आप प्रीवियस ईयर चाहते हैं तो पीवाईक्यू लीजिए एक कोई भी चैप्टर वाइज, ठीक है, किसी भी पब्लिशर की ले लेना, क्योंकि पीवाईक्यू तो सेम ही होते हैं, ओके। समझ में आई चीज़ें, आगे बढ़ते हैं। अब आती है बारी कि हमने थ्योरी पोर्शन कर लिया है, अच्छे से पढ़ लिया है, नोट्स हमने साथ के साथ रिवाइज कर लिए हैं, की पॉइंट्स नोट्स कर लिए हैं। अब प्रैक्टिस करें तो कैसे करें, ठीक है, प्रैक्टिस करें तो कैसे करें। देखो यार, प्रैक्टिस ना दो जगह से करनी है, एक एनसीईआरटी से करनी है, एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से करनी है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को ना ये बोलूंगा कि तुम लोग क्या करो, लास्ट फाइव ईयर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना है आप लोगों को, मतलब लास्ट फाइव ईयर के। अब मैंने आप लोगों को थ्योरी पोर्शन तो करवा दिया, वन शॉट के अंदर ख़त्म करवा दिया है, ठीक है। और वो वन शॉट इसलिए थे, आ, मतलब रिकॉर्डेड इसलिए थे कि ताकि आप लोगों का टाइम बचे और कम टाइम के अंदर हम ज़्यादा कंटेंट आप लोगों को दे पाए। अब बारी है क्वेश्चन की, तो मैं आप लोगों को ना सेलेक्टेड 25 से 30 हर एक चैप्टर के, 25 से 30 हर एक चैप्टर के पीवाईक्यू करवाने वाला हूँ और इवन करवा भी रहा हूँ बच्चों को, ठीक है। मैं लाइव क्लास में करवा रहा हूँ बेटा, ठीक है, लाइव क्लास। और उस उन लाइव क्लासेस का जो लिंक होता है ना वो तुम्हें मिल जाएगा कहाँ पे, टेलीग्राम चैनल पे, ठीक है। कहाँ पे मिलेगा, टेलीग्राम चैनल पे। और टेलीग्राम चैनल है सुनील जांगड़ा सर के नाम से, ठीक है, सुनील जांगड़ा सर के नाम से। और ये जो क्लासेस है ना, जैसे कि मैंने पहले से बोला आप लोगों को कि इस चैनल पे आप लोगों को फ्री कंटेंट मिलेगा, ठीक है, हमेशा। तो वही चीज़ है यहाँ पे भी, जो ये लाइव क्लास है बेटा जी, बिल्कुल फ्री लाइव क्लास है, फ्री है ये। मतलब मैं तुम्हें ये नहीं बोल रहा हूँ कि पे करके फिर तुम इन क्लासेस में आना, नहीं, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना सुनील जांगड़ा सर के नाम से, लिंक वहीं मिलते हैं इन क्लासेस के, और उनमें मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवा रहा हूँ, ठीक है। कई बच्चे बोलेंगे कि सर यूट्यूब पे नहीं आएंगे, भाई यूट्यूब पे भी आ जाएंगे, लेकिन तुम टाइम वेस्ट क्यों कर रहे हो, अपनी लाइव क्लासेस लगाओ, ठीक है। और मैं डिस्क्रिप्शन में ना सारी इन्फॉर्मेशन डाल दूंगा, सारी चीज़ें एक बार मतलब उनसे गो थ्रू हो जाना, चेक कर लेना, ओके। चलिए, तो लास्ट फाइव ईयर क्वेश्चन मैं आप लोगों को करवाऊंगा और सिलेक्टेड पच्चीस से तीस करवाने वाला हूँ हर एक चैप्टर के, ठीक है। अगर आप खुद से काउंट करना चाहते हो तो बुक होती है चैप्टर वाइज, उसमें आप लास्ट फाइव ईयर के कर सकते हैं, ओके। अब बारी आती है एनसीईआरटी क्वेश्चंस की। तो एनसीईआरटी क्वेश्चन में अब बात यह है यार कि एनसीईआरटी में ना बहुत सारे क्वेश्चन हैं और सारे के सारे इंपॉर्टेंट नहीं होते, मैं सीधी बात बोल रहा हूँ, क्योंकि तीस परसेंट, चालीस परसेंट, पचास परसेंट क्वेश्चन ना फिर वहाँ पे आए, डायरेक्ट आए हुए हैं, कुछ घुमा फिरा के आए हुए हैं, ठीक है। मतलब आप ये नहीं बोल सकते कि टोटली आप एनसीईआरटी के क्वेश्चन पर डिपेंड नहीं रह सकते। हाँ ये मस्ट है, लेकिन टोटली डिपेंड नहीं रह सकते। तो मैं इसके लिए तुम्हें क्या बताता हूँ, मैंने ना एट्टी ट्वेंटी रूल बना रखा है, ठीक है। मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की वीडियो बना रखी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में यहाँ देख लेना एक बार। एक तो तुम्हें अंदाजा हो जाएगा कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। फिर उस एट्टी ट्वेंटी रूल के अकॉर्डिंग ना मैंने तुम्हें most important most important NCERT question दे रखे हैं, उस वीडियो का लिंक भी <clears throat> मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, most important NCERT question. And वो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना बेटा, वो पिछले दस सालों के हिसाब किताब के अकॉर्डिंग है, कोई हवा में बात नहीं करेगी उनके अंदर। तो वहाँ से आपने क्या करना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट की जो मैंने पीडीएफ दे रखी है ना, लिस्ट दे रखी है, उसको लो, उसको प्रिंट कराओ एंड वो वो क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है। हाँ ये क्वेश्चन भी मैं करवाऊंगा तुम्हें, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए एक सीरीज लेके आऊँगा, मैं तुम्हारे लिए बेटा एक सीरीज लेके आऊँगा, वो सीरीज होगी एनसीईआरटी एक मिनट रुकिएगा, वो होगी एनसीईआरटी निचोड़। क्या होगी? एनसीईआरटी निचोड़ होगी बेटा, ठीक है। तो ये जो है मैं आप लोगों के लिए एक सीरीज लाऊंगा जिसमें आप लोगों को एनसीईआरटी की जो रीडिंग करनी होती है ना, वो पहले से हाईलाइट करके मैं तुम्हें फ्री में पढ़ा दूंगा लाइव क्लासेस के अंदर। इसलिए बोल रहा हूँ बार बार कि टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। बोला है कि सत्तर में से सत्तर आएंगे, मैं दिलवाऊंगा, लेकिन मेरे साथ पढ़ना भी होगा, ठीक है। पहले ही बोल दिया था कि जादू की छड़ी नहीं दे रहा हूँ तुम्हें, कोई पुड़िया नहीं दे रहा हूँ कि हाँ भाई बस चलो हो जाएगा, नहीं, करवाऊंगा साथ में, ओके। यहाँ पे दूसरों की तरह नहीं है कि यार स्ट्रेटजी दे दी और बस हो गया, पढ़ाया भी जाता है। सबसे पहले वन शॉट पूरे कर दिए हैं, नए वन शॉट। सबसे पहले नोट्स दे दिए आप लोगों को, प्रीमियम नोट्स मैं देता हूँ आप लोगों को और खुद बनाता हूँ, किसी दूसरे से नहीं बनवाता हूँ, ओके। तो सब कुछ आप लोगों के लिए मैं कर रहा हूँ। अगर आप लोगों को लगता है ना कि थोड़ी सी भी हेल्प हो रही है कि हाँ सर की वीडियोस बहुत अच्छी होती है, सर का कंटेंट बहुत अच्छा है, तो इस वीडियो को शेयर कर देना अपने सभी फ्रेंड्स के साथ। अगर जो बच्चा नया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ओके। चलो, तो एनसीईआरटी क्वेश्चन कैसे करने हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंने दिए हुए हैं वो कर लेने हैं। एनसीईआरटी निचोड़ में तो मैं करा दूंगा, तो एनसीईआरटी से घबराने की जरूरत नहीं है, ओके। आगे एक सैंपल पेपर सॉल्यूशन। जब हम ना सब चीज़ें कर लेते हैं, हम सारी चीज़ें कर लेते हैं, हम चैप्टर भी पढ़ लेते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी कर लेते हैं, सब कुछ कर लेते हैं, लेकिन हम ना सैंपल पेपर को देख के नहीं जाते। तो भाई सबसे पहले एक तो मैं बोलूँगा आप लोगों को कि ऑफिशियल सैंपल पेपर जो है ना वो ज़रूर कर लेना। ऑफिशियल सैंपल पेपर, सर इसका वीडियो अपलोडेड है ऑलरेडी, ठीक है, अपलोडेड है बेटा, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसको देख लेना। बहुत ज़्यादा बढ़िया तरीके से तुम्हें पढ़ा रखा है। एक बार तुम्हें सॉल्यूशन दिख जाएंगे, तुम्हें पता लग जाएगा कि सर ने किस क्वेश्चन का कितनी लेंथ में आंसर किया हुआ है, किसको कितना टाइम लग रहा है, ठीक है। न्यूमेरिकल जो है उसको कैसे करना है, मतलब क्वेश्चन अगर दिया हो तो भाई डायग्राम पहले बना रहे हैं सर या नहीं बना रहे हैं, सारी चीज़ें आप लोगों को वहाँ से क्लियर होने वाली हैं। सैम्पल पेपर का सॉल्यूशन आप लोगों को करना है, ठीक है। और लास्ट में हम दो से पाँच, मतलब मैक्सिमम पाँच सैम्पल पेपर तो करेंगे ही, मैक्सिमम फाइव सैम्पल पेपर करेंगे ही, और मैं करवाऊंगा आपको लाइव करवाऊंगा बेटा, ठीक है। चलिए, तो ये है एक बढ़िया वाला प्लान आप लोगों के लिए। एंड लास्ट में तो बस मैं यही बोलूँगा आप लोगों को कि जो भी चीज़ आप पढ़ रहे हो फिजिक्स के अंदर या केमिस्ट्री बायो कुछ भी हो, उसमें एक चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है और वो होती है रिवीजन। अगर ये चीज़ नहीं करोगे तो पढ़ने का, इस स्ट्रेटजी का कोई फ़ायदा नहीं होगा, ओके, ठीक है। एंड एक छोटा सा गिफ्ट तुम्हें मैं बता देता हूँ, जैसे ही मैं आप लोगों को मॉडर्न फिजिक्स के नोट्स दूंगा ना, मतलब चैप्टर नंबर 11, 12, 13, 14 के, उसके बाद मैं आप लोगों को चीट नोट्स देने वाला हूँ, चीट नोट्स फुल सिलेबस के, ठीक है। चीट नोट्स दूंगा बेटा फुल सिलेबस के, ठीक है। मेरी तरफ से जितनी हेल्प होगी फ्री ऑफ कॉस्ट वो कर दी जाएगी आप लोगों को, ठीक है। चलिए, तो कैसे लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। एंड जैसे कि मैंने पहले बोला है कि अगर आप लोगों की हेल्प होती है मेरे कंटेंट से, मेरी वीडियो से, तो अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को, ठीक है। और हो सके तो आ, मतलब उनको भी आगे बोल दिया करो हाँ कि सर का कंटेंट बहुत अच्छा है यार, तुम खुद चेक कर लो, और फिर उनको भी बोलो कि हाँ शेयर कर कर दो, ठीक है। तो चीट नोट्स हो गए भाई, फुल सिलेबस हो गए, Best Strategy की हमने बात कर ली है। और लास्ट में बस यही बोलूँगा, टेलीग्राम चैनल है, इसको ज्वाइन कर लो, ठीक है। टेलीग्राम चैनल मैं यहाँ पे लिख देता हूँ और इसका लिंक भी मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में तुम्हें, ठीक है। चलिए ओके, तो इस पे मिलेंगे आप लोगों को क्या, मेरे नोट्स मिलते हैं, ठीक है, मेरी फ्री लाइव क्लासेस यहीं पे मिलती हैं, फ्री लाइव क्लासेस, ठीक है। चलिए, तो आई होप ये स्ट्रेटजी, ये प्लान आप लोगों को अच्छा लगा है। मैं सिर्फ स्ट्रेटजी बताने पे विश्वास नहीं रखता हूँ, उसको एग्जीक्यूट करवाने पे भी विश्वास रखता हूँ कि हाँ मैं आप लोगों के साथ हूँ, मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। बस स्ट्रेटजी बताई और उससे काम नहीं चलेगा यार, साथ मिलके फोड़ेंगे, साथ मिलके इस एग्जाम में मचाएंगे, ठीक है। चलिए, तो इसी के साथ इस वीडियो सेशन को करते हैं समाप्त, मिलते हैं जल्दी से नए सेशन में। सो बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।